इस वीडियो में जानेंगे की वायुमंडल की सबसे गर्म परत कौन सी है इसका सही जवाब है थर्मो इस्पियर वायुमंडल की सबसे गर्म परत थर्मो इस्पियर है यह परत सूर्य से आने वाली किरणों को बहुत ज्यादा अफसोसित करती है और इस वज़े से यहां का तापमान बहुत ज्यादा वड़ जाता है थर्मो स्पियर में तापमान 2000 केल्विन या 1777 डिगरी सेल्सियस तक पहुँच सकता है